दोस्तों, आज हम आपको मथुरा के कालिया नाग मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं, जो भगवान श्री कृष्ण के बाल्यकाल की लीला का अनोखा उदाहरण है। दोस्तों, द्वापर में जब भगवान श्री कृष्ण अपने सखाओं के साथ Vrindavan यमुना तट पर कालीदह घाट के पास गेंद खेल रहे थे, उनकी गेंद यमुना में जा गिरी। गेंद को ढूंढने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने यमुना में छलांग लगा दी। यमुना में कालिया नाग अपने परिवार के साथ रहता था। Vrindavan की यमुना जी में गहरे पानी के नीचे कालिया नाग और भगवान श्री कृष्ण के बीच युद्ध हुआ, जिसमें भगवान श्री कृष्ण विजयी रहे। हालांकि भगवान बालकृष्ण ने नाग पत्नियों की प्रार्थना पर उसे मारा नहीं, बल्कि Vrindavan से दूर चले जाने की आज्ञा दी। साथ ही यह चेतावनी भी दी कि यदि उसने पीछे मुड़कर Vrindavan की ओर देखा तो वहीं पर वह पत्थर का हो जाएगा। परंतु कालिया नाग ने उत्सुकतावश इसी स्थान पर आकर मुड़कर Vrindavan की ओर देखा और वही पत्थर के हो गए। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि मथुरा के जयंत क्षेत्र में उसने पीछे मुड़कर देखा तो यहीं पर वो पत्थर का हो गया। तभी से यहाँ पत्थर का सांप बना हुआ है। दोस्तों, इस मंदिर को लेकर ग्रामीणों का कहना है कि सैकड़ों साल तक पत्थर का नाग उसी स्थान पर खड़ा रहा। इसके बाद धीरे धीरे जमीन में धंसता गया। ब्रिटिश हुकूमत ने यहां से ले जाने की योजना बनाई। महीनों तक इसकी खुदाई हुई, मगर पत्थर के नाग को बाहर नहीं निकाला जा सका। नाग को उठाने के लिए सैनिक और मशीनों का सहारा भी लिया गया, मगर नाग को नहीं उठा सके। पहले यह स्थान जीर्ण शीर्ण हो गया था। बाद में इसका सुंदरीकरण कराया गया और कालिया नाग का भव्य मंदिर बनवाया गया। यहाँ पर नाग पंचमी पर मेला भी लगता है। दोस्तों, ब्रजवासियों की मान्यता है कि इनकी पत्थर की पूंछ धरती के भीतर Vrindavan तक जाती है। सदियों से यह संतों व ब्रजवासियों की आस्था का केंद्र है। इस कलात्मक मंडप का निर्माण मुरादाबाद के श्रीमती जयरानी खन्ना एवं त्रिलोकीनाथ खन्ना की प्रेरणा से श्री राकेश खन्ना एवं श्रीमती प्रीति खन्ना ने आर्थिक सहयोग देकर करवाया, जिसका प्रमाण यहाँ पर लगे शिलालेख पर मिलता है। आइए हम आपको विस्तार से मथुरा के जयंत गांव के इस अनोखे कालिया नाग मंदिर का भ्रमण कराते हैं।
पहले इंग्लिश में दिखा दे और कौन अब हिंदी दिखा रहे हिंदी में रोक अब। ऑफिस ना दोबारा तो ना आगो तो फिर बैक कर फिर बना दे। बन रहा था ना चालू था ना। दिखा दे ये दिखा दे। पूरा दिखा दे दिखा दे। पूरा देख ले यार यार नीचे तक देख ले। पास में यार दिखा दो और। चलो। आ रहे पूरा।
हम्म।
निकाल दिखा दे पूरा दिखा दियो।
निका निका निका।
बढ़िया। ये मंदिर वो दिखा दो। ला।